आप सबी का स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम बताएंगे कि 2022 में Father's Day कब है और Father's Day क्यों मनाया जाता है पिता अपने बच्चों के लिए एक रोल मोडल, गाइड, सूपर हीरो, दोस्तोर, रक्षक होते हैं पिता के इसी योगदान को याद करते हुए यह दिन मनाया जाता है हर साल जून महीने के तीसरे रविवार को Father's Day मनाया जाता है इस साल 19 जून 2022 को Father's Day मनाया जाएगा एक पिता ही है जो हमें जीवन का सही मुले सिखाते हैं और हर पल हमारे साथ खड़े रहते हैं और जब हम गिरते हैं तो हमें उठाते हैं Father's Day का इतिहास Father's Day मनाने की शुरुआत को लेकर दो कहानिया है पहली कहानी अमेरिका के West Virginia की है जहां दिसंबर 1907 में एक खनंग दुर्गटना में 361 लोगों की मोत हो गई थी उन्ही की याव में 5 जुलाई 1908 को पहली बार Father's Day मनाया गया था दूसरी कहानी 1910 की है इतिहास के अनुसार सनोरा समाट डॉड ने अपने पिता विलियम जैक्सन समाट के प्यार और त्याग से प्रेवित होकर पितर दिवस की नीव रखी थी सनोरा के पिता ने अमेरिकन सिवल वार में हिसा लिया था चार बाई बहन और मा के गुजर जाने के बाद सनोरा के पिता ने ही उन्हे पाला पोसा था पहली बार Father's Day अमेरिका में 19 जून 1910 में मनाया गया था बाद में सन 1966 में अमेरिकी प्रेजिडेंट लिंडन बी जॉन्सन ने जून महिने के तीसरे रविवार के दिन पितर दिवस मनाने की मंजूरी दे दी थी भारत में Father's Day बहुत प्यार से मनाया जाता है बच्चे अपने पिता को कार्ड, गिफ्ट और फ्लावर देते हैं कुछ बाहर खाना खाने जाते हैं और अपने पिता के साथ पूरा दिन बिताते हैं Father's Day गिफ्ट की जगा आप इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए एक मिनी विकेशन पर भी जा सकते हैं अपने पिता के साथ ऐसी जगा पर जाएं जो उन्हें बहुत पसंद हो जैसे अगर उन्हें नेचर से प्यार है तो किसी हिल स्टेशन पर जा सकते हैं एक पिता अपने बच्चों को मा के जनम देने के बाद एक नई जिन्दगी जीना सिखाते हैं पिता बच्चों को जीवन में सही इंसान बनने के नैतिक गुन और परिवार की जिम्मेदारियों का ठीक प्रकार से निर्वहन करना सिखाते हैं पिता हमें परिशानियों से बचाते हैं और उनसे लड़ना सिखाते हैं पीता का महतव केवल कुछ शब्दों में ब्यां करना असंबव है, लेकिन हम उनके प्रती अपना प्रेम, समान और इज़त जरूर प्रकट कर सकते हैं. इस दिन आप अपने पीता को धन्यावत कहना ना भूलें. हमेशा से ही पीता की छवी एक कठोर दिल वाले इंसान के रूप में हुई है. ऐसे में ज्यादा तर बच्चे अपने पीता से बात करने से कत्राते हैं. तन्तु पीता दिवस पर आप अपने प्यार को खुल कर जाहिद कर सकते हैं. इस दिन आप उने दिल खोल कर बता सकते हैं कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं. दुनिया भर में फादर्स डे अपने पीता को ये बताने के लिए होता है कि वे उनके जीवन में कितना महतव रखते हैं. साथ ही ये दिन पीता को धन्यावात करने और उन्हें समानित करने के मकसद से मनाया जाता है. पित्र दिवस के द पहली बार Father's Day मनाया गया तो वशिंग्टन की सुनोरा समार डॉड ने गोड़ा घारी पर बैठ कर पूरे शहर में बिमार पिताओं के घर जाकर उन्हें उपहार बांटे थे पिता दिवस का महत्व सभी पिताओं को समानिक करने का एक अफसर मिलता है जो इस समान के योग्या है Father's Day सभी बच्चों को अपने पिता को प्यार और समान देने तथा उन्हें धन्यावत करने का मोक़ा देता है पिता दिवस दुनिया के हर एक पिता का अपने बच्चों के लिए दिया गया बलिदान, प्याग, कड़ी मेहनत और जिम्मेधारी को दर्शाने का परतीक है यह दिन समाज में पिताओं के परियास और योगदान की यादी लगता है यह तो आप सब जानते होंगे पिता का हमारे जीवन में बच्चपन से लेकर जब तक हम जिन्दा रहते हैं उनकी सीख का असर हमारे लाइफ में रहता है फादर्स डे, मदर्स डे जैसे मोकों पर बजार पी पहले से ही त्यार हो जाते हैं मार्कित में गिफ्ट कार्ड, बीटिंग्स और अन्य समान का स्ट्रॉक पहले से ही रख लिया जाता है इस दिन लोग पापा को खास तौफे देते हैं, लोग तरह तरह से फादर्स डे को सेलिडेट करते हैं पिता क्या होता है? मा घर का गौरब और पिता घर का अस्तितफ होते हैं दोनों समय का बोजन मा बनाती है, जीवन भर बोजन की विवस्था करने वाले पिता को हम सहज ही बूल जाते हैं कभी चोट लगती है तो ओ, मा ही मुँसे निकलता है, लेकिन रास्ता पार करते हुए कोई ट्रक पास आके ब्रेक लगाए तो बापरे यही मुँसे निकलता है क्योंकि चोटे-चोटे संक्टों के लिए मा है और बड़े-बड़े संक्ट आने पर पिता ही याद आते हैं पिता एक वट व्रिक्ष की तरह है, जिनकी शीतल चाओं में समपूरन परिवार सुखी से रहता है आज के दिन आप भी अपना समय पिता को दें, पिता के साथ इस दिन को इंजॉय करें पिता को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दें, जुरूरी नहीं कि आज फादर्स दे है तो आज पिता को समय दें Fathers Day के अलावा भी हर दिन अपने पिता को सुपोर्ट करें क्योंकि उन्होंने हमें बहुत अच्छी दुनिया दी है हमें आगे बढ़ना सिखाया है Friends, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नई वीडियो में